सामने दिखने वाले दोनों के दोनों पौधे हैं गेंदे के और एक में कम फूल आ रहे हैं, दूसरे में ज़्यादा। तो ऐसी मैंने कौन सी ट्रिक फॉलो किया है जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम फूल मैं पा रहा हूँ। और ये एक और एग्जांपल है, इस पौधे के अंदर देखिए छोटे से कितने सारे फूल आ रहे हैं और इसकी कंपैरिजन में जो दूसरा पौधा है उसमें कम फूल आ रहे हैं। तो ऐसा क्या हो रहा है, ऐसी मैं कौन सी सिंपल और सीक्रेट ट्रिक को फॉलो कर रहा हूँ, आज की वीडियो में यही बताने जा रहा हूँ। और उम्मीद करता हूँ कि आप फुल वीडियो देखिएगा, आधी वीडियो बिल्कुल मत देखिएगा क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत घातक होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी के साथ एक चीज़ शेयर करूँ कि गेंदे जैसे एकदम सिंपल केयरिंग प्लांट के अंदर कई सारी वीडियोस में बताया गया है कि बहुत अच्छे अच्छे फर्टिलाइज़र डालिए, लेकिन वो सभी वो चीज़ है जिसको कि आपको नज़रअंदाज करना है। गेंदे के प्लांट जैसे पौधे के अंदर आप लोग को कोई भी खाद डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये मैं अपने एक्सपीरियंस पे आप लोग को 100% गारंटी के साथ बता सकता हूँ। आप लोग मिट्टी बनाते वक्त उसमें जो आपसे खाद बन पड़े वो आप ऐड ऑन कर दो। उसके बाद उसके जो ऊपर का पिंच होता है, या चलिए मैं आप लोग को वीडियो में प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो वेल, ये है हमारा गेंदे का प्लांट यानी मैरीगोल्ड का प्लांट है। इसकी मेरे पास तीन वैरायटीज़ हैं और इसकी जो ऊपर का पिंच है, यानी कि कोई भी प्लांट होता है तो उसका जो सबसे पहला फ्लावर का ऊपर होता है उसे आप लोग पिंच कर दो, यानी कि आप लोग जो उसका ऊपर का टॉप वाला हिस्सा है उसके अंदर एक छोटा सा बड दिखाई दे रहा होगा आपको, और उसको पिंच कर दो। और मेन चीज़ वहीं से होती है, जो फूल पहली बार खिलता है पौधा उसके अंदर अपनी सारी की सारी एनर्जी लगा देता है और कुछ टाइम बाद आपका पौधा इस तरह से घना हो जाएगा। घना होने के साथ साथ आपका पौधा बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, बहुत सारे उसमें फूल आएंगे। तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अब जो लोग बोलते हैं खाद डालो, तो खाद से कुछ नहीं होने वाला। खाद पौधे को ग्रीन रख सकती है, लेकिन खाद ज़्यादा से ज़्यादा उसके अंदर फूल लाने का यही बेस्ट तरीका है, जो कि मैं कई सालों से अपना रहा हूँ। और मैं कई टाइम से जब भी मेरे गेंदे के प्लांट नहीं बड़े हो रहे होते तो मैं पिंच कर देता हूँ। आप लोग देख सकते हो कि जो साइड ब्रांचेस है सबसे ज़्यादा उसके अंदर फ्लावर आते हैं। आप इन सब चीज़ों को नज़रअंदाज कीजिए, अपने खुद के ओन एक्सपीरियंस पे एक बार ट्राई कीजिए कि आप लोगों ने पिछले साल क्या गलतियां करी थी ताकि आपका फ्लावर नहीं आया था और इस साल आप लोग क्या करके ज़्यादा से ज़्यादा फूल पा सकते हैं। तो बस गलतियों को गार्डनिंग में सुधारिए। और ये एक और पौधा मैंने आप लोगों को एग्जांपल के लिए रखा है कि मैंने इसके अंदर देखिए पिंचिंग नहीं करी थी तो इसके अंदर एक फूल आया और पौधा मर सा रहा है, लेकिन जब मैंने इसकी पिंचिंग कर दी है और अब इसके अंदर बहुत सारी साइड शूट्स भी आएंगी और यकीनन अब पौधा बहुत बढ़िया ग्रोथ करेगा। और भी मैं आप लोग को पौधे के एग्जाम्पल दिखाना चाहूँगा इसी वीडियो में। और यह है एक और पौधा, मैंने इसके अंदर बहुत पहले, यानी ये मेरा सबसे पहला प्लांट था और मैंने इसके अंदर फूल आने से पहले पिंचिंग कर दी थी और इतने से छोटे पौधे में बहुत सारे बर्ड सब आ रहे हैं। तो देखा आपने कितना इजी था, लेकिन इन कुछ कुछ बेसिक टर्म्स को लेके लोगों ने इतना ज़्यादा रूमर्स फैला रखा है कि खाद डालिए, पॉट साइज़ बढ़ा लीजिए। विंटर का प्लांट है ये और बहुत बड़ी की तो बिल्कुल भी रिक्वायरमेंट नहीं है। अक्सर आप लोग ठंडियों के समय में एक बार लगा के देखिए, अपने किसी भी वेजिटेबल के साथ लगा दो और वेजिटेबल से ज़्यादा इसके अंदर तो ज़्यादा फ्लावर्स आएँगे। और इसका अपोजिट यानी आप लोग समर्स में इसे बड़े से बड़े गमले में लगा लो, इसके अंदर फ्लावर नहीं आएगा। बहुत बहुत सारी बातों का आप लोग को ध्यान रखना पड़ता है। जैसे कि आप लोग को इसका टेम्परेचर ध्यान रखना पड़ेगा। टेम्परेचर में आप लोग लीजिए eighteen to twenty five degree Celsius, जो कि बहुत अच्छा होता है गेंदे के पौधे के लिए। थर्टी डिग्री सेल्सियस पे भी अच्छे फ्लावर्स आ जाते हैं, लेकिन साइज़ थोड़ा छोटा हो जाता है। पॉट साइज़ आप लोग अगर कम से कम ले रहे हैं तो सात से आठ इंच में बहुत अच्छा चल जाता है। बाकी पाँच पाँच इंच के जो छोटे छोटे पॉट होते हैं उसके अंदर दो चार फूल तो ज़रूर आ जाएँगे। कुल मिला के बहुत अच्छा पौधा है, बहुत ईजिली ग्रो हो जाएगा। लेकिन वही है कि आप लोग को ऐसी कुछ ऑथेंटिक वीडियोस की ज़रूरत है या अपने ऑथेंटिक एक्सपीरियंस की आप लोग को ज़रूरत है। तो ऐसी टाइमली मैं और भी बहुत सारी वीडियोस लाता रहता हूँ और ये मैं थोड़ा आप लोग को गार्डन का ओवरव्यू दे रहा हूँ कि इस वक्त गार्डन में क्या-क्या चल रहा है। साथ ही साथ मैं आपको एक और चीज़ का अपडेट दे दूँ, क्योंकि मैं आप लोग का टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना चाहता। ये पीछे हम जो हम लोगों ने फ्रांस बीन्स के सीड ग्रो किए थे वो अब सब जर्मिनेट हो चुके हैं। इसका एक आ, सेपरेट वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो केवल वीडियो टाइम कंज्यूम होगी मेरे लिए भी आपके लिए भी। इससे अच्छा कि मैं आप लोग को सारी अपडेट्स एक ही वीडियो में दे दिया करूँ। बाकी प्लांट्स जो जो गार्डन में लगे हुए हैं सभी की बहुत अच्छी ग्रोथ चल रही है। बाकी आप लोग मार्च के मंथ में एक काम कर लो कि अब जितने भी आप लोग के प्लांटर्स थे जिसके अंदर हम लोगों ने टेम्परेरी विंटर फ्लावर्स लगाए थे, उन सभी को आप, आप लोग रिमूव करके मिट्टी को अपने ग्रो बैग्स में या किसी भी बड़े ऐसे कंटेनर में रख दीजिए, जो कि अगली साल तक अच्छे से एक बार वेल नरिश हो जाए और हम लोग उसका अगले साल फिर से यूज़ कर सकें। और साथ ही साथ बहुत जल्दी मैंने वीडियो भी अपलोड कर दी है कि पानी किस तरह से दें पौधों में। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं। उम्मीद है आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you.